दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, Indian navy को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि ऐसा हो सकता है कि Indian navy F-18 super hornet fighter aircraft America से लीज पर ले सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री ने ऐसा अप्रूव कर दिया था कि अभी हमारी डिफेंस फोर्सेस किसी भी मिलिट्री इक्विपमेंट को लीज पर ले सकती हैं, जो कि कुछ सालों के लिए हो सकता है, बजाय इसके कि वो पूरा पैसा देकर किसी किसी इक्विपमेंट को खरीदें। अभी ऐसी खबर आ रही है कि Indian navy इसी बात का फायदा उठाकर F-18 super hornet fighter aircraft को लीज पर ले सकती है। F-18 fighter aircraft America की नेवी इस्तेमाल करती है और इसे काफी खतरनाक फाइटर एयरक्राफ्ट समझा जाता है। ऐसी खबर आ रही है कि अभी Indian navy ज्यादा बड़ी गिनती में F-18 fighter aircraft को लीज पर नहीं लेगी, केवल 15 से 18 एयरक्राफ्ट ही Indian navy लीज पर लेने वाली है। ये रिपोर्ट्स अभी अनकंफर्म्ड हैं, इसके बारे में अभी पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन अगर इसकी पुष्टि हो जाती है तो ये एक बहुत बड़ी खबर हो सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी नेवी अभी मिग 29 के fighter jets का इस्तेमाल कर रही है, जिसकी सर्विसेबिलिटी और रिलायबिलिटी को लेकर बहुत सारे इश्यूज मीडिया में सामने आए हैं और हाल ही में ये प्लेन क्रैश भी हो गया था, जिसके बाद इस फाइटर एयरक्राफ्ट की रिलायबिलिटी के ऊपर काफ़ी सवाल भी उठे हैं। और इससे पहले हमारी नेवी ऐसा बता चुकी है कि उसे 57 नए फाइटर एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है, लेकिन नए फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीदने की बजाय अभी Indian navy शायद इनको लीज पर लेने की सोच रही है। यहाँ पर आपको बता दें कि हमारे twin engine deck based fighter aircraft को लेकर भी काफ़ी रिपोर्ट्स आ रही थी कि इस फाइटर एयरक्राफ्ट को ध्यान में रखते हुए Indian navy किसी भी विदेशी फाइटर एयरक्राफ्ट को नहीं खरीदेगी, बल्कि इसी फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर फोकस करेगी। लेकिन ऐसा कहा जा रहा था कि क्योंकि twin engine deck based fighter aircraft को डेवलप होने में काफ़ी लंबा समय लग सकता है, तो तब तक Indian navy अपनी रिक्वायरमेंट्स को कैसे पूरा करेगी, तो शायद इसी बात का जवाब Indian navy ने दे दिया है। और अभी वो जब तक twin engine deck based fighter aircraft develop नहीं हो जाता है तब तक लीज पर इन फाइटर एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल करेगी, और जब हमारा twin engine deck based fighter aircraft induct हो जाएगा तो तब इन फाइटर एयरक्राफ्ट को इंडक्ट कर लिया जाएगा। अभी Indian navy दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स को ऑपरेट करेगी, एक है आईएनएस विक्रमादित्य और एक है आईएनएस विक्रांत। इसके साथ ही अभी आईएनएस विशाल को लेकर भी काफी कंट्रोवर्सी चल रही है, जहां पर हमारे सीडीएस बिपिन रावत जी कह रहे हैं कि Indian navy को सबमरीन्स या एयरक्राफ्ट कैरियर में से चुनना होगा, क्योंकि उनके मुताबिक Indian navy को एक तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर की जरूरत नहीं है। और वहीं Indian navy ने हाल ही में कहा है कि उन्हें एक एयरक्राफ्ट कैरियर और सबमरीन्स दोनों की जरूरत है और वो दोनों इक्विपमेंट को चाहती हैं। तो चलिए अभी जानते हैं कि F-18 fighter aircraft में क्या खास है और इसके बारे में डिटेल में जानते हैं।
दोस्तों, बोइंग ने भारत को अपने F-18 fighter jet के लेटेस्ट ब्लॉक थ्री वेरिएंट को ऑफर किया है। ये बोइंग द्वारा बनाए जाने वाले F-18 fighter jet का अब तक का सबसे ज़्यादा एडवांस्ड वेरिएंट है। इस नए वेरिएंट में इस फाइटर जेट के स्ट्रक्चर को लेकर कुछ नए चेंजेस किए गए हैं और इसके साथ ही इसके एवियोनिक्स को भी अपग्रेड किया गया है। इस फाइटर जेट के एयर फ्रेम की लाइफ को भी बढ़ाया गया है। ये इस फाइटर जेट के एयर फ्रेम की लाइफ को बढ़ाकर 9000 घंटों से ज़्यादा कर दिया गया है। इसके साथ ही इसमें एक infrared search and track system लगाया गया है जो कि लंबी दूरी की रेंज वाला है और इसके साथ ही स्टेल्थ fighter jets को भी ट्रैक कर सकता है। इसके साथ ही इस फाइटर जेट में सैटकॉम यानी कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन की व्यवस्था भी की गई है, जिसके इस्तेमाल से इस फाइटर जेट में एडवांस्ड नेटवर्क कनेक्टिविटी की क्षमता आ जाती है। इसके साथ ही इसके मिशन कंप्यूटर्स को भी अपग्रेड किया गया है। इसमें ओपन आर्किटेक्चर वाले और मल्टी लेवल सिक्योर प्रोसेसर वाले सिस्टम्स का इस्तेमाल किया गया है, जिसके इस्तेमाल से ये भारत द्वारा बनाए जाने वाले सभी वेपन सिस्टम्स को इसके साथ इंटीग्रेट किया जा सकता है। इसके साथ ही इसके डाटा लिंक सिस्टम्स को भी अपग्रेड किया गया है और नए एडवांस्ड डाटा लिंक सिस्टम का इसमें इस्तेमाल किया गया है। इसमें लो लेटेंसी डाटा लिंक का इस्तेमाल किया गया है, जिससे ये दूसरे फाइटर जेट्स और दूसरे सिस्टम्स के साथ कनेक्टेड रह सकता है। इसके बारे में बोइंग का दावा है कि ये नेवी द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले P eight I Poseidon aircraft के साथ डाटा लिंक कर सकता है और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा पावरफुल फोर्स बन सकता है जो कि हमारी नेवी के बहुत काम आ सकती है। इसके साथ ही इस एयरक्राफ्ट में कॉन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसके इस्तेमाल से इसका रडार क्रॉस सेक्शन तो कम होगा ही, इसके साथ ही इसकी रेंज भी काफ़ी बढ़ जाएगी। कॉन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स ऐसे एडिशनल फ्यूल टैंक्स होते हैं जो कि एक क्राफ्ट के एयर फ्रेम के साथ बहुत ज़्यादा क्लोजली फिट किए जाते हैं, जिससे एक क्राफ्ट का एंड्योरेंस काफ़ी बढ़ जाता है। इसके साथ ही एक क्राफ्ट को एरोडायनामिक पेनल्टी भी बहुत कम पड़ती है और इसके साथ ही एक्सटर्नल ड्रॉप टैंक्स के मुकाबले में ये एक क्राफ्ट के रडार क्रॉस सेक्शन को भी काफ़ी कम कर देते हैं। जो एक्सटर्नल ड्रॉप टैंक्स होते हैं उनको इस्तेमाल करने के बाद ड्रॉप कर दिया जाता है, लेकिन कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स को हवा में ड्रॉप नहीं किया जा सकता है। इसके साथ ही जो ड्रॉप टैंक्स होते हैं वो एयरक्राफ्ट के हार्ड पॉइंट्स के ऊपर लगाए जाते हैं, जिससे एयरक्राफ्ट के हार्ड पॉइंट के ऊपर आप कम पेलोड कैरी कर सकते हैं। और वहीं अगर आपके एयरक्राफ्ट में कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स हैं तो उसके इस्तेमाल से आपका एयरक्राफ्ट ज़्यादा पेलोड कैरी कर पाएगा और इसके साथ ही ज़्यादा फ्यूल भी कैरी कर पाएगा। इन्हीं कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स का हमारे ऑर्का फाइटर जेट यानी कि twin engine deck based fighter aircraft में भी इस्तेमाल किया गया है। इसके साथ ही इसके रडार क्रॉस सेक्शन को कम करने के लिए इसमें कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस किए गए हैं और इसके साथ ही इसमें रडार अब्जॉर्बेंट मटेरियल्स का भी इस्तेमाल किया गया है, जिससे इसके फ्रंटल रडार क्रॉस सेक्शन को कम कर दिया गया है। इन नई इंप्रूवमेंट्स के साथ ये फाइटर जेट स्टेल्थी तो नहीं हो जाएगा, लेकिन ये फाइटर जेट इतना कम रडार क्रॉस सेक्शन वाला हो जाएगा कि इसका पता लगा पाना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा।
इसके साथ ही इसके कॉकपिट में बहुत ज़्यादा एडवांस डिस्प्लेस का इस्तेमाल किया गया है। इसके कॉकपिट में एक नई single wide area multi function display का इस्तेमाल किया गया है, जिससे पायलट को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ज़्यादा सही तरीके से मिल जाती है। इसके रडार के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें A P G seventy nine active electronically scanned array E S radar लगाया गया है, जो कि अमेरिका के F-18 super hornet variant में इस्तेमाल किया जाता है और इसके साथ ही Boeing E A eighteen G Growler aircraft में भी इस्तेमाल किया जाता है। इस रडार के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये 150 किलोमीटर दूर से ही किसी फाइटर जेट जितने बड़े टारगेट को ट्रैक कर सकता है और ये एक ही टाइम पर मल्टीपल टारगेट्स को ट्रैक कर सकता है। इन सभी चेंजेस को छोड़कर बाकी सभी सिस्टम्स पुराने F-18 fighter jet वाले ही हैं। इस नए ब्लॉक थ्री वेरिएंट में ये सभी चेंजेस किए गए हैं, जिससे ये fighter jet F-18 fighter aircraft का अब तक का सबसे ज़्यादा एडवांस्ड वेरिएंट बन जाता है। ऐसी जानकारी भी है कि हमारी नेवी को भी ये एयरक्राफ्ट काफ़ी पसंद है और हमारी नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट करने के लिए इस फाइटर एयरक्राफ्ट में कुछ चेंजेस भी किए गए हैं, जिसके बाद अब ये स्काई जंप डेक से भी टेक ऑफ कर सकता है और लैंड कर सकता है। और हमारा I N S Vikramaditya aircraft carrier भी इसी कॉन्फ़िगरेशन वाला है, जिसके बाद अब इस एयरक्राफ्ट को हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट किया जा सकता है। जिसके बाद ऐसी जानकारी है कि ऐसा हो सकता है कि इस फाइटर एयरक्राफ्ट को चुना जाए। अभी एक नई खबर भी आ रही है जिससे ऐसा लगता है कि इस फाइटर जेट को चुना जा सकता है। नई खबर में यह बताया गया है कि अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन भारत के ऊपर ऐसा दबाव डाल रही है कि भारत कोई बोइंग कंपनी का एयरक्राफ्ट चुने और अपनी एयरफोर्स या नेवी के लिए खरीदे। बोइंग ने अपने F fifteen E X fighter jet और F eighteen super hornet fighter aircraft को भारत को ऑफर किया है। F eighteen super hornet fighter aircraft को Indian navy और इंडियन एयरफोर्स दोनों के लिए ऑफर किया गया है। Indian navy 57 carrier based fighter aircraft खरीदना चाहती है, जिसके लिए बोइंग ने इस फाइटर एयरक्राफ्ट को ऑफर किया है। ऐसी जानकारी दी गई है कि बोइंग के पास अभी किसी भी फाइटर एयरक्राफ्ट के नए ऑर्डर नहीं हैं। बोइंग के पास अभी केवल F fifteen E X fighter jet के ही ऑर्डर हैं, जिसको लेकर उनको डर है कि अगर अमेरिका में किसी नई पार्टी की सरकार आ जाती है तो वो शायद इस ऑर्डर को ख़त्म कर दें और नए एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट को खरीदने के ऊपर ही ध्यान दें। जिसके बाद अभी अमेरिका चाहता है कि भारत बोइंग कंपनी के किसी फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीद ले, जिससे भारत और अमेरिका मिलकर अच्छी तरह काम कर सकें और चाइना को काउंटर कर सकें। यहाँ पर आपको बता दें कि अमेरिका के फाइटर जेट बिजनेस में लॉकहीड मार्टिन का दबदबा है, जो कि अपने F thirty five fighter aircraft को अमेरिका की एयरफोर्स और अमेरिका की नेवी दोनों को बेच रही है। और वहीं अभी एफ फिफ्टीन और F-18 fighter jet जो बोइंग बनाता है वो पुराने हो चुके हैं और पुरानी जनरेशन वाले हैं, और अमेरिका की एयरफोर्स और नेवी दोनों ही पुरानी जनरेशन के एयरक्राफ्ट नहीं चाहते हैं, जिसके कारण बोइंग का बिजनेस काफ़ी कम हो रहा है। बोइंग के पास अभी केवल 9.2 बिलियन डॉलर का ट्रेनिंग फाइटर जेट का प्रोग्राम ही बचेगा, जिसमें वो अमेरिका की एयरफोर्स को 350 Boeing T X fighter aircraft provide करने वाले हैं।
दोस्तों, अभी देखना यही होगा कि क्या भारत अमेरिका के दबाव में झुकता है या नहीं और किस fighter jets को चुना जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक और शेयर करें और हमें यह भी बताएं कि आप किस नए टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।